नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। स्वास्थ्य मंत्रालय की रिपोर्ट के मुताबिक बीते चौबीस घंटे में कुल आठ हज़ार तीन सौ छह कोरोना के नए केस देश भर में पाए गए हैं और आठ हज़ार आठ सौ चौंतीस लोग इस महामारी से ठीक हुए हैं। इस समय देश में अंठानवे हज़ार चार सौ सोलह एक्टिव केस है, जो बीते पाँच सौ बावन दिनों में सबसे कम केस है। वहीं पूरे देश में कोरोना के टीकाकरण की बात करें तो अब तक एक सौ सत्ताईस दशमलव नौ तीन करोड़ लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार वर्तमान में कोरोना से रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव तीन पांच प्रतिशत है। न्यूजीलैंड के खिलाफ टेस्ट क्रिकेट में सबसे बड़ी जीत तीन सौ बहत्तर रनों से दर्ज करने के साथ ही भारतीय कप्तान विराट कोहली के नाम एक बड़ा रिकॉर्ड दर्ज हो गया है। विराट कोहली भारत के पहले ऐसे कप्तान बन गए हैं जिनके नेतृत्व में टीम इंडिया ने क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में पचास पचास इंटरनेशनल मैच जीतने का कारनामा किया है। इस जीत के साथ ही टीम इंडिया ने न्यूजीलैंड के खिलाफ दो मैच की सीरीज को एक शून्य से अपने नाम कर लिया है। ई पी एफ ओ की तरफ से अपने सदस्य के खाते में दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए ब्याज दर जमा करने का सिलसिला तेजी के साथ जारी है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने सोमवार को ट्वीट के जरिए जानकारी दी है कि बाईस दशमलव पांच पांच करोड़ खातों में ब्याज जमा किया जा चुका है। बीते एक हफ्ते में संगठन ने एक दशमलव एक सात करोड़ खातों में ब्याज जमा किया है। उत्तर प्रदेश के सी एम योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश में स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर और मजबूत कराने के लिए लगातार प्रयास करते हुए वो नजर आ रहे हैं। इसी कड़ी में यू पी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रविवार को अलग अलग जिलों में बनाए गए कुल पांच हजार स्वास्थ्य उपकेंद्रों का वर्चुअल शुभारंभ किया। उत्तर प्रदेश के प्रमुख मुस्लिम चेहरों में शामिल रहे वसीम रिजवी इस्लाम धर्म छोड़कर आज से हिंदू बन गए हैं। आज गाजियाबाद में यति नरसिंहानंद सरस्वती ने सनातन धर्म में उन्हें शामिल करवाया। वसीम रिजवी ने कहा कि मुझे इस्लाम से बाहर कर दिया गया है, हमारे सिर पर हर शुक्रवार को इनाम बढ़ा दिया जाता है, आज मैं सनातन धर्म अपना रहा हूं। कर्नाटक गुजरात में ओमिक्रॉन संक्रमित मरीजों के सामने आने के बाद दिल्ली की भी धड़कनें बढ़ी हुई है। ओमिक्रॉन से जूझ रहे उच्च खतरे वाले देशों से दर्जन भर संक्रमित दिल्ली पहुंच चुके हैं। इनकी जीनोम रिपोर्ट को लेकर स्वास्थ्य विभाग की सांसें अटकी है। ओमिक्रॉन के खतरे की आहट के बीच आई I T के वरिष्ठ वैज्ञानिक पद्मश्री प्रोफेसर मनिंद्र अग्रवाल ने दावा किया है कि ओमिक्रॉन की वजह से जनवरी फरवरी के बीच कोरोना की तीसरी लहर आएगी। बढ़ते ही दिल्ली समेत पूरे उत्तर भारत मौसम तेजी से बदलने लगा है। वहीं चक्रवात जवाद के कमजोर होकर गहरे दबाव में बदलने के साथ ही मौसम विभाग ने मौसम के बदलाव को लेकर जानकारी साझा की है। I am D के मुताबिक हिमाचल प्रदेश में एक पश्चिमी विक्षोभ बना है। वहीं पूर्वोत्तर अरब सागर पर एक सर्कुलेशन बन गया है, जिसकी वजह से मौसम में जल्द ही बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। कमजोर प्रतिरक्षा तंत्र वाले लोगों को कोरोना वायरस रोधी टीके की अतिरिक्त खुराक देने के मामले पर छह दिसंबर को होने वाली टीकाकरण पर राष्ट्रीय तकनीकी सलाहकार समूह की बैठक में विस्तार से चर्चा की जाएगी। अधिकारियों के अनुसार टीके की अतिरिक्त खुराक बूस्टर डोज से अलग है। अगर आप रेलवे में नौकरी करना चाहते हैं तो ये खबर आपके लिए है। दरअसल रेलवे रिक्रूटमेंट सेल ने सेंट्रल रेलवे में स्काउट्स एंड गाइड्स कोटा के तहत लेवल वन और टू पदों पर भर्ती निकाली है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार आर आर सी के आधिकारिक website R R C C R dot com पर जाकर रेलवे जॉब के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि आवेदन करने का आखिरी दिन बीस दिसंबर है।
रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ इक्कीसवें वार्षिक भारत रूस शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए आज नई दिल्ली पहुंचे हैं। इक्कीसवां भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन आज नई दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने टू प्लस टू मंत्री स्तरीय वार्ता में चीनी अतिक्रमण का मुद्दा उठाया है। राजनाथ सिंह ने अपने बयान में जिस तरह से चीनी अतिक्रमण का मुद्दा रूस के विदेश और रक्षा मंत्रियों के सामने उठाया है, वो अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण है। बिहार में शराबबंदी कानून लागू होने के बावजूद शराब के अवैध धंधे से जुड़े लोगों की संपत्ति में इजाफे और उनके खिलाफ पुलिसिया एक्शन नहीं होने के मामले पर पटना हाईकोर्ट ने कड़ी नाराजगी जताई है। पटना हाईकोर्ट ने शराब के धंधे में शामिल कारोबारियों की संपत्ति की जांच करने का आदेश दिया है। पटना में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि कार्यक्रम का आयोजन किया गया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पुण्यतिथि के मौके पर राष्ट्रीय समारोह में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राज्यपाल फागू चौहान शामिल हुए। दोनों ने पटना हाईकोर्ट के सामने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के आदमकद प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और साथ ही श्रद्धा सुमन अर्पित की। SaaS technology company Map My India के I P O की लॉन्चिंग नौ दिसंबर को होने जा रही है। अपने क्षेत्र की pioneer company Map My India digital maps और लोकेशन इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी और सेवाओं के लिए भारत के उद्योग क्षेत्रों में बी टू बी और B to B to C market का प्रमुख लीडर है। कंपनी के वार्षिक नए ऑर्डर बुकिंग में तीन दशमलव तीन गुना वृद्धि हुई है। रिपोर्ट्स के अनुसार वित्त वर्ष दो हजार उन्नीस में चौदह सौ पंद्रह मिलियन से एफ वाई टू वन से चार हजार छह सौ अस्सी मिलियन तक पहुंच चुका है। अयोध्या में बाबरी मस्जिद के गुंबद को उन्नीस सौ बानवे में आज ही के दिन गिराया गया था। इस घटना को बीते उनतीस साल हो चुके हैं। बाबरी विध्वंस की बरसी पर भारतीय जनता पार्टी के नेता और उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल राम नाईक ने कहा है कि उनकी पार्टी मस्जिद के ढांचे को तोड़े जाने से अनजान थी और गुंबद तोड़े जाने के बाद ही इसकी जानकारी मिली थी। ग्रामीण क्षेत्रों में खाना पकाने के लिए अब भी स्वच्छ ईंधन का इस्तेमाल कम हो रहा है। राष्ट्रीय परिवार कल्याण सर्वेक्षण के आंकड़ों के अनुसार तैंतालीस फीसदी ग्रामीण घरों में ही स्वच्छ ईंधन उपलब्ध है, लेकिन यदि राज्यवार स्थिति का विश्लेषण करें तो दक्षिणी राज्यों में स्थिति बेहतर नजर आती है, जबकि उत्तरी राज्यों के ग्रामीण घरों में एल पी जी की पहुंच राष्ट्रीय औसत तैंतालीस फीसदी से भी काफी कम है। देश के कई राज्यों में कोरोना के घातक वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले सामने आने लगे हैं। जानकारी के मुताबिक देश में इस वेरिएंट के इक्कीस मामले अभी तक आ चुके हैं। वहीं ओमिक्रॉन की दस्तक के बाद यू पी में अलर्ट जारी है। असल में इसे कोरोना की तीसरी लहर माना जा रहा है और तीसरी लहर के डर के कारण स्वास्थ्य विभाग तैयारियों में अभी से ही जुट गया है। बच्चों से लेकर बड़े तक सभी पिज्जा खाना पसंद करते हैं। देश भर में पिज्जा का क्रेज काफी तेजी से बढ़ता जा रहा है। पार्टी की बात हो तो ज्यादातर लोग पिज्जा मंगवाना पसंद करते हैं। इसी बीच सर्च इंजन गूगल भी आज यानी कि छह दिसंबर को पिज्जा डे मना रहा है। नागालैंड की घटना पर मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो ने कहा है कि गृहमंत्री इस मामले को गंभीरता से ले रहे हैं। हमने घटना में प्रभावित लोगों को सहायता राशि दे दी है। हम केंद्र सरकार से कह रहे हैं कि नागालैंड से A F S P A को हटाया जाए, क्योंकि इस कानून ने हमारे देश की छवि धूमिल कर दी है। नागालैंड घटना का असर नजर आने लगा है। मेघालय के मुख्यमंत्री कोनराड संगमा ने A F S P A हटाने की मांग की है।
पावर सिस्टम ऑपरेशन लिमिटेड द्वारा इलेक्ट्रिक ब्रांच में अप्रेंटिस पद के लिए आवेदन मांगे गए हैं। जो भी उम्मीदवार इस परीक्षा में भाग लेना चाहते हैं वो आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए उम्मीदवार को M H R D N A T S dot G O V dot I N पर जाना होगा। बता दें कि आवेदन की आखिरी तारीख इकतीस दिसंबर है। अर्थव्यवस्था में रिकवरी के संकेत और कोरोना के नए वेरिएंट की आहट के बीच सोमवार से रिजर्व बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की बैठक शुरू हो रही है। बाजार के जानकार मान रहे हैं कि मौजूदा परिस्थितियों को देखते हुए रिजर्व बैंक प्रमुख दरों को स्थिर रख सकता है। उनका मानना है कि यह बैठक ओमिक्रॉन को लेकर आशंकाओं के बीच हो रही है और अर्थव्यवस्था अभी भी पूरी तरह से कोरोना के असर से बाहर नहीं निकली है। देश और दुनिया में इस समय कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के चलते हड़कंप मचा हुआ है। अलग अलग देश में तेजी से पैर पसार रहे इस नए वेरिएंट को रोकने के लिए भारत के अलग अलग राज्यों की सरकार अपने स्तर पर प्रयास कर रही है। दिल्ली एयरपोर्ट पर बाहर से आने वाले लोगों की टेस्टिंग की जा रही है। अगर इनमें से कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए जाते हैं तो उसे आइसोलेट किया जा रहा है। कोरोना वायरस से संक्रमण के बढ़ते मामलों के बीच राजस्थान में सभी शैक्षणिक और कोचिंग संस्थानों को बंद करने का एक फर्जी आदेश सोमवार से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा। हालांकि गृह विभाग ने इस तरह के किसी भी आदेश को जारी करने से साफ इनकार किया है। सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद इस पत्र को लेकर विशेषकर अभिभावकों और विद्यार्थियों में खूब चर्चा रही। टाटा समूह ने एयरलाइंस कंपनी एयर इंडिया की घर वापसी के बाद अब इसके कायापलट की तैयारी शुरू कर दी है। इसे अंजाम देने के लिए समूह ने सौ दिन की कार्य योजना बनाई है, यानी अब सौ दिनों के भीतर नए बदलाव के साथ दिखाई देने वाली यह विमानन कंपनी। गौरतलब है कि टाटा समूह ने भारी कर्ज में डूबी सरकारी एयरलाइन कंपनी एयर इंडिया को हाल ही में खरीदा था और वो जनवरी दो हज़ार बाईस में इसकी कमान अपने हाथ में ले सकता है। म्यांमार की एक अदालत ने म्यांमार की अपदस्थ नेता आंग सान सू की को कोरोना नियमों के उल्लंघन और तख्ता पलट कर सत्ता पर काबिज होने वाली सेना जुटा के खिलाफ उकसाने के आरोप में चार साल जेल की सजा सुनाई है। सूकी के खिलाफ भ्रष्टाचार, आधिकारिक गुप्त अधिनियम का उल्लंघन, दूरसंचार कानून और कोविड नियमों के उल्लंघन सहित कुल ग्यारह आरोप लगाए गए हैं। तीस अंकों के संवेदनशील सूचकांक में सोमवार को शुरुआती कारोबार में मामूली गिरावट आई। गौरतलब है कि शुक्रवार तक लगातार तीन क्षेत्रों में सूचकांक में तेजी आई थी। सुबह साढ़े नौ बजे S and P B S E Sensex शून्य दशमलव दो फीसदी की गिरावट के साथ संतावन हजार पांच सौ अट्ठासी अंक पर कारोबार कर रहा है। यह संतावन हजार छह सौ छियानवे अंक के पिछले बंद से संतावन हजार सात सौ अठहत्तर अंक पर खुला है। दो हज़ार पंद्रह के ईरानी परमाणु समझौते की बहाली के उद्देश्य से वियना वार्ता का नया दौर लचीला रहने की संभावना है। यह जानकारी वार्ता से जुड़े एक वरिष्ठ अधिकारी के हवाले से मिली है। समाचार एजेंसी सिन्हुआ की रिपोर्ट के अनुसार वार्ता में छह महीने के अंतराल के बाद ईरान समझौते के शेष पक्षों ने अमेरिका की अप्रत्यक्ष भागीदारी के साथ समझौते को बहाल करने के लिए अपनी चर्चा फिर से शुरू की है, जिसे औपचारिक रूप से संयुक्त व्यापक कार्य योजना के रूप में जाना जाता है। राजधानी दिल्ली में अगले दो तीन दिनों में कड़ाके की ठंड के आसार दिखाई दे रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार आठ दिसंबर के बाद से यहां पर ठंड बढ़ सकती है। एक अनुमान के अनुसार जल्द यहां पर बर्फीली हवाएं चलनी शुरू हो जाएगी। इस कारण दिन के तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट भी दर्ज हो सकती है। सात दिसंबर से दिल्ली सहित पूरे उत्तर भारत के कुछ हिस्सों में कोहरा छाने की भी संभावना जताई गई है।
अगर आप नौकरी पेशा है और एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के मेंबर होने के नाते हर महीने पी एफ का पैसा कटता है तो ये खबर आपको जाननी चाहिए। एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन या कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने मेंबर्स को ये सुविधा दे दी है कि वो आर्थिक जरूरत होने की स्थिति में अपने पी एफ खाते में इंश्योरेंस का प्रीमियम भर सकते हैं। भारत और रूस ने अपने रक्षा सहयोग को और मजबूत करते हुए हथियार निर्माण पर सोमवार को एक बड़ी डील की है। दोनों देश के बीच बावन सौ करोड़ रुपए की क्लाशिनकोव डील हुई है। इस डील के तहत भारत में करीब छह लाख ए के दो सौ तीन राइफल का निर्माण किया जाएगा। इस डील पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और रूस के रक्षा मंत्री सर्गेई शोइगु ने हस्ताक्षर किया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है प्रवीण कुमार, सुमित दास, कृष्णा दुबे, नुन्नू कुमार, महेश दास, भोजपुरी समाज, विनोद कुमार, अंदर हुसैन, अखिलेश कुमार, एन के गांधी, रघुनाथ प्रसाद, ज्ञान सागर, अल्तमाश जावेद। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार देश में ओमिक्रॉन के बढ़ रहे मामलों को देखते हुए सरकार को विदेशी यात्रियों पर पाबंदी लगा देनी चाहिए या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।